हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC eTUTOR में। हम अपने इस चैनल पे डी फार्मेसी से कोर्स से रिलेटेड हर एक जानकारी, चाहे वो आपके syllabus की हो, चाहे वो आपके हर एक सब्जेक्ट की रिलेटेड इंफॉर्मेशन हो, उसके वीडियोस हो, या फिर सैंपल मॉडल पेपर की बात कर लें, प्रैक्टिकल एग्जाम की बात कर लें, ट्रेनिंग की बात कर लें, मतलब डी फार्मेसी की अगर आप स्टूडेंट हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे हर एक अपडेट आपको मिल जाएगी। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है डी फार्मेसी का फाइनल एग्जाम आने वाला है, फाइनल एग्जाम आपका पढ़ने वाला है और उसी फाइनल एग्जाम में चाहे आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो या सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हो, सभी सब्जेक्ट में किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन हम तैयार करके जाएं जिससे कि आने वाले एग्जाम में हमारा पूरा हर एक टॉपिक क्लियर हो जाए, क्वेश्चन क्लियर हो जाए और वो क्वेश्चन फंस भी जाए। तो उसी के रिगार्डिंग हमारी ये सीरीज स्टार्ट होने जा रही है जो कि आपका मॉडल पेपर के बेस्ड पे होगा। मतलब फर्स्ट ईयर के पांचों सब्जेक्ट और सेकेंड ईयर के छह सब्जेक्ट का कंप्लीट सैंपल मॉडल पेपर का वीडियोस हम यहाँ पे कराएंगे। आई बटन पे या डिस्क्रिप्शन में इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, वहां से अदर सब्जेक्ट के वीडियोस भी जाके देख सकते हो। तो आज की कड़ी में आज का हमारा कौन सा सब्जेक्ट होने वाला है, डी फार्मेसी फर्स्ट ईयर का बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट pharmaceutics का ये सैंपल मॉडल पेपर होने वाला है। हम देखेंगे कि भैया pharmaceutics में कौन-कौन से क्वेश्चन आपको तैयार करके जाने हैं, किस प्रकार के क्वेश्चन आपके फाइनल एग्जाम में बनेंगे, एज वेल एज पेपर का पैटर्न क्या होने वाला है, साथ ही साथ क्या क्या आपको कम समय में तैयारी करने के लिए चीजें चाहिए होती हैं उसकी भी जानकारी हम इस वीडियो में देंगे। तो पूरे वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना होने पाए। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं कि भैया आपका एग्जाम कब है, तो हम यहाँ पे ऑल इंडिया बोर्ड की बात कर लें तो ऑल इंडिया बोर्ड में आपके अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग स्टेट बोर्ड है इंडिया भर में। अब खासकर अगर यूपीबीटी की बात कर लें तो इसमें एग्जाम शेड्यूल आया ही है, जुलाई के आसपास होगा। आरजीपीवी एमपी बोर्ड का आपका 20 मई से उन्होंने प्रपोज कर दिया है। कर्नाटका बोर्ड का भी जून तक जाएगा। महाराष्ट्र बोर्ड का 3 मई से तो स्टार्ट ही हो रहा है। बिहार बोर्ड की बात कर लें तो ये भी जून जुलाई तक जाएगा। झारखंड बोर्ड ने भी निकाल दिया है तो ये भी जून में करा देंगे। मतलब कुल मिला जुला के जितने भी बोर्ड है ना, जितने भी बोर्ड हैं लगभग सबका आपका कह सकते हो मई से लेकर के जुलाई के बीच में, जी हाँ मई से जुलाई के बीच में ये एग्जाम होने वाला है। और इसी एग्जाम जो होने वाला है उसमें किस प्रकार का पैटर्न होगा, कैसे क्वेश्चन आएंगे, उसकी अगर बात कर ले तो सिंपली अगर आप पेपर का पैटर्न कैसा होने वाला है तो जैसा कि आपको पता है डी फार्मेसी फर्स्ट ईयर में टोटल 5 सब्जेक्ट होते हैं। अब 5 सब्जेक्ट होते हैं उसके आपका क्या होता है, सिंपली कह सकते हो प्रैक्टिकल भी होता है। पहला सब्जेक्ट आपका सूटिक्स है, उसका थ्योरी प्रैक्टिकल होगा, फिर फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री होगा, फिर फार्माकोग्नोसी होगा, फिर HAP human anatomy and physiology होगा, उसके बाद आपका सोशल फार्मेसी, और इन्हीं पांचों सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल भी होगा। जैसा कि आपको पता है एक थ्योरी एग्जाम होगा, एक प्रैक्टिकल एग्जाम होगा। फाइनल की अगर हम बात करते हैं फाइनल की, तो थ्योरी में जो आपका फाइनल कह सकते हो ना, फाइनल थ्योरी में थ्योरी में भी आपका एक कर सकते हो, इंटरनल होता है, एक एक्सटर्नल होता है। तो इंटरनल आपका 20 मार्क्स का जाएगा, एक्सटर्नल 80, 20 80 टोटल 100 मार्क्स हो जाएगा। प्रैक्टिकल में भी इंटरनल 20 और एक्सटर्नल 80, 20 80 100, यानी कह सकते हो 100 प्लस 100 200 मार्क्स का आपका होगा। हम अगर बाहर की बात कर लें तो बाहर 80 मार्क्स का आपका पेपर आएगा और उसी 80 मार्क्स के पेपर के हिसाब से सैंपल मॉडल देखना है। चलिए अगर हम बात करते हैं थ्योरी का पेपर पैटर्न की, तो थ्योरी पेपर पैटर्न की बात कर लें तो ये जो सेशनल है ना, सेशनल कहीं पे 30 नंबर, कहीं पे 40 नंबर और कहीं पे 20 नंबर का होगा। एवरेज की बात कर लें तो एवरेज आपका सेशनल 20 मार्क्स का होता है सभी के कॉलेज में, जितने मार्क्स का हो एवरेज 20 मार्क्स निकाला जाता है। उसके बाद फाइनल, अगर थ्योरी की बात कर ले फाइनल में तो आपका यहाँ पे 80 मार्क्स, 80 मार्क्स फाइनल आएंगे। 80 में आपका कह सकते हो लॉन्ग क्वेश्चन आपका 5 नंबर का, 30 नंबर का लॉन्ग हो गया, उससे शॉर्ट हो जाएगा 30 नंबर का और एमसीक्यू वन लाइनर 20 नंबर का, यानी 80 और प्लस 20 यानी टोटल 100 मार्क्स का आपका एक सब्जेक्ट होने वाला है। ये थ्योरी हो गया और थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल में भी यही होगा, 80 और 20 वाला सीन है ना, ये थ्योरी का होगा। और प्रैक्टिकल की अगर बात कर ले तो 20 नंबर आपका इंटरनल प्रैक्टिकल है और 80 नंबर जो बाहर से वाइवा लेने आएंगे, 80 20 100, ये तो 100 प्रैक्टिकल 100 आपका थ्योरी, यही पेपर पैटर्न होने वाला है। और यही ऑल इंडिया के जितने भी बोर्ड है सब में यही पेपर पैटर्न लागू भी होगा। अब अगर हम बात करते हैं कि भैया Sample Model Paper, चलिए सोटिक्स की अगर हम बात कर ले तो आपको कैसे पेपर देखने मिलेगा कि सारे क्वेश्चन आपको कंपलसरी है, ये तो रहेगा। सभी क्वेश्चन का मेन क्वेश्चन न्यू पेज में आपको लिखना है, ये सारी चीजें आपको तो गाइडलाइन में रहता ही रहता है। फिगर वगैरह भी आपको अच्छे से बनाओगे तो फुल मार्क्स मिलेगा। स्केचेस वगैरह कोशिश कीजिएगा पेन से बनाने की, तो वहां पे अच्छे मार्क्स मिलेंगे। मोबाइल फोन, पेजर, ये सब चीजें नहीं अलाउड है। चलिए अगर हम बात करते हैं पेपर पैटर्न की, तो भैया 80 मार्क्स का टोटल पेपर होगा। 80 मार्क्स में आपका जो लॉन्ग आंसर होगा ना, वो आपका 7 दिया रहेगा, जिसमें 6 करना है, 6 करना है, एक क्वेश्चन 5 नंबर मिलेगा तो 6 करोगे तो 6 पच्चीस 30 नंबर मिल जाएगा। शॉर्ट आंसर में 11 दिया रहेगा जिसमें 10 करना है। अब एक, एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का है तो 10 करोगे तो 30 नंबर यहां से ले जाओगे। फिर ऑब्जेक्टिव यानी सेक्शन सी में क्या होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप एमसीक्यू बेस्ड या फिल इन द ब्लैंक्स या कह सकते हो वन लाइनर वाले क्वेश्चन रहेंगे। तो ये 20 क्वेश्चन एक एक नंबर के होंगे तो 20 नंबर ये 30 30 60 20 80। अब ये 80 मार्क्स का पेपर आएगा और आज हम इसी Sample Model Paper को दिखाएंगे कि भैया 80 मार्क्स में किस प्रकार से आपको तैयार करके जाना है, 80 मार्क्स आपके कहां से फंसेंगे। चलिए हम यहाँ पे दिखाते हैं और इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि क्वेश्चन मिस ना होने पाए। सेक्शन ए में हमने क्या बताया, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन रहेगा, 7 दिया रहेगा, 6 करना है, एक 5 नंबर का तो 30 नंबर। कितना दिया है, 1 2 3 4 5 6 और 7 दिया है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं टोटल यहाँ पे 7 दिया है। अब अगर देखो 7 पे, अ, क्वेश्चन दिया है तो 7 में से आपको क्या करना है, सिंपली छह करके जाना है, छह करके जाना है। देखो कहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, शॉर्ट नोट लिखिए क्वालिटी कंट्रोल और क्वालिटी एश्योरेंस, ये आपका चैप्टर सिक्स का क्वेश्चन है। सुटिक्स अगर आप syllabus देखे होगे, अभी मैं syllabus भी दिखाऊंगा, यहाँ से पूछ सकता है भैया क्वालिटी कंट्रोल क्या होता है, क्वालिटी एश्योरेंस। पहली बात तो दोनों का डिफिनीशन दे दोगे, डिफिनीशन दे दोगे पांच नंबर का है तो एक एक नंबर डिफिनीशन का मिल जाएगा। फिर क्वालिटी कंट्रोल में क्या क्या पैरामीटर होते हैं उसको, क्वालिटी एश्योरेंस में क्या क्या स्टेप्स पैरामीटर होते हैं उसको, तो ये कम से कम डेढ़ से दो पेज में लिखोगे तब जाके आपको पांच नंबर इसका मिलेगा। ऐसे ही करना है। अब इसके सर आंसर कहाँ मिलेंगे, अब तो पढ़े तो होगे तो आंसर दो देख लोगे, आंसर भी नहीं पता तो उसका भी हम सोल्यूशन आगे चल के वीडियो में देंगे, तो पूरा पहले बने रहिए। फिर उसके बाद शॉर्ट नोट लिखिए कि इसमें फार्मास्यूटिकल जो पैकेजिंग होता है और डिफरेंट पैकेजिंग मटेरियल को डिस्कस कीजिए। जी हाँ, फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग होता क्या है, उसका डिफिनीशन, ऑब्जेक्टिव, एप्लीकेशन वो लिख दीजिए, दो नंबर वहां पे मिल जाएगा। और अलग अलग पैकेजिंग मटेरियल, चाहे वो glass as a packaging material हो, rubber as a packaging material हो, प्लास्टिक हो या मेटल हो, उसके बारे में लिख दोगे तो पांच नंबर बहुत लेना आसान है। बस heading wise, flow chart wise, arrow wise, point wise, bullet wise अच्छे से आपको लिखना है। प्रेजेंटेशन जितना अच्छा रहेगा उतने अच्छे मार्क्स आएंगे। फिर उसके बाद define the term pharmacy and discuss the different scope of pharmacy as career. जी हाँ, फार्मेसी एज ए करियर का स्कोप हमने पढ़ाया भी है, हमारा जो बैच चलता है उसमें पढ़ाया भी है। इसके नोट्स कहाँ से मिलेंगे, वीडियो कहाँ से मिलेंगे, अभी मैं बता दूंगा। तो भैया फार्मेसी का करियर, स्कोप ऑफ फार्मेसी के बारे में लिख दो, पूरा बना के सारा हेडिंग लिख दो, तो यहाँ पे आपको पांच नंबर मिल जाएंगे। उसके बाद फार्माकोपिया होता क्या है और साइलेंट फीचर ऑफ फार्माकोपिया। तो देखो यहाँ पे दो चीज है, अगर मान लीजिए आपको फार्माकोपिया का डिफिनीशन आ रहा है, ये नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि दोनों छोड़ दो, आप ये तो कम से कम लिखो, एक से डेढ़ नंबर मिलेगा, ये छोड़ दोगे तो मान लो एक से डेढ़ नंबर मिलेगा, एक से डेढ़ नंबर से बैक भी बच जाती है, तो इसको छोड़ करके नहीं आना। व्हाट इज फार्माकोपिया और साइलेंट फीचर फार्माकोपिया का वो बताना है। फिर इसमें तीन दिया है, तीन में से बोला है डिफाइन एनी टू, अब दो दोनों का प्रिंसिपल वर्किंग मेथड ये कर दोगे तो ढाई ढाई नंबर मिल जाएगा। अब देखो ये चैप्टर फोर से है, ball mill, triple roller mill, fluidized bed dryer. Chapter four के अलग, ये आपका ड्रायर से है, ये आपका मिक्सर से है और ये आपके साइज रिडक्शन से है। तो साइज रिडक्शन, मिक्सर, ये सब हमने जब पढ़ाया था तो वहां पे भी बताया था, ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ा भी होगा आपने, तो इनमें से दोनों में से एक कर सकते हो, इस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। फिर डिफरेंट टाइप ऑफ जो कैप्सूल होते हैं उनको बताइए, और हार्ड जिलेटिन कैप्सूल और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के बीच में अंतर बता दीजिए। कितना अच्छा क्वेश्चन है, कितना बेहतरीन क्वेश्चन है, ये कर सकते हो। साथ ही साथ कलरिंग एजेंट क्या होता है, फ्लेवरिंग एजेंट, स्वीटनिंग एजेंट, इन तीनों में से किसी दो को आपको डिफाइन करना है। देखो कितना बेहतरीन क्वेश्चन और कितना अच्छा अच्छा क्वेश्चन आता है और आएगा भी, ऐसे ही आएंगे। ये एनालिसिस करके हमने क्वेश्चंस निकाले हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके बनेंगे। फिर उसके बाद अगर हम syllabus की बात कर लेना, सुटिक्स का syllabus में टोटल आपका कितने चैप्टर है डियर, छह से सात चैप्टर है, है ना। पहले चैप्टर में हिस्ट्री और pharmacy as a career, IPVP, यही सब तो पढ़ना है, फार्माकोपिया वाला। दूसरे में पूरा पैकेजिंग मटेरियल पढ़ लेना, वहां से क्वेश्चन आएगा। तीसरे में आपका फार्मास्यूटिकल एड प्रिजर्वेटिव, फिर आपका स्वीटनिंग एजेंट, फ्लेवरिंग एजेंट, यही सब तो था।
चौथे यूनिट में आपका पूरे यूनिट ऑपरेशन, चाहे वो साइज रिडक्शन हो, साइज सेपरेशन हो, मिक्सिंग हो, फिल्ट्रेशन, ड्राइंग, एक्सट्रैक्शन हो, उसको कर करके जाना है। पांचवें में पूरा आपके टेक वाला पार्ट है, यानी डोजेस फॉर्म, टैबलेट होता क्या है, कोटेड, अनकोटेड और सस्टेन रिलीज टैबलेट, अलग अलग टैबलेट दिया है। कैप्सूल क्या होता है, लिक्विड ओरल प्रिपरेशन क्या होता है, टॉपिकल प्रिपरेशन क्या होता है, पाउडर ग्रेनुल क्या होता है, स्टेराइल फॉर्मुलेशन, इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट, ये सारी चीजें आपको चैप्टर फाइव में करके जानी है। चैप्टर सिक्स में आपका बेसिक आपका Q A Q C organisation structure और चैप्टर सेवन में N D D S novel drug delivery system. तो इतने ही syllabus से आएगा, इसके बाहर से तो आई, आएगा नहीं। अभी इस पूरे syllabus का नोट्स भी अभी हम बताएंगे और वीडियो लेक्चर कहाँ से मिलेगा उसको भी बताएंगे। पहले आप मॉडल पेपर को देखते जाओ, इतना कर लोगे। फिर उसके बाद अगर सेक्शन बी की बात कर लें तो सेक्शन बी में क्या था, ग्यारह क्वेश्चन रहेंगे, दस उसमें से करना है, एक क्वेश्चन तीन नंबर का, तो दस करोगे तो दस, दस तीन तीस, तीस नंबर मिल जाएगा। सिंपल है, एक से डेढ़ पेज में लिखना है। क्या है, शॉर्ट नोट लिखो, ग्लास पैकेजिंग मटेरियल। जी हाँ, ग्लास होता क्या है, कितने टाइप के ग्लास होते हैं, ग्लास का एडवांटेज डिसएडवांटेज लिख दो एक से डेढ़ पेज में, सिंपल आपके तीन नंबर पक्के हैं, मिल जाएगा। उसके बाद शॉर्ट नोट लिखिए इंडियन फार्माकोपिया, आईपी के बारे में लिख दीजिए, आईपी के फीचर लिख दीजिए, आईपी की एडिशन लिख दीजिए, बस हो गया, डेढ़ नंबर आ गया, तीन नंबर आ गया। फिर डिस्कस कीजिए और यूज क्या है, मिसयूज क्या है plastic in pharmaceutical product profession, ठीक। फिर उसके बाद फार्मासिस्ट का रोल क्या होता है, फार्मासिस्ट का रोल क्या होता है प्रोफेशनल एजुकेशन में, उसको बात बताइए। फिर डिफरेंट टाइप ऑफ प्रिजर्वेटिव, जी हाँ, यूनिट नंबर चैप्टर नंबर थ्री का है ना प्रिजर्वेटिव और फार्मास्यूटिकल एड, वहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। फिर कंस्ट्रक्शन और प्रिंसिपल बताइए बाल मिल का, सिंपल है भैया, ball mill, hammer mill, fluidised bed dryer और सिल्वरसन इमल्सीफायर, ये सब तो आएगा ही आएगा, इसको आप लोग छोड़ करके नहीं जाना। डिस्कस कीजिए डिफरेंट जो फैक्टर अफेक्टिंग है, यानी जो आपके पैकेजिंग के प्रोसीजर में कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो अफेक्ट करते हैं उनको। फिर शॉर्ट नोट लिखिए हिस्ट्री ऑफ फार्मेसी प्रैक्टिस पे, शॉर्ट नोट फार्मेसी प्रैक्टिस के हिस्ट्री पे। फिर उसके बाद सोल्यूशन क्या होता है, इमल्सन क्या होता है, सस्पेंशन क्या होता है, इसको बताना है। सिंपली आपका तीन नंबर मिल जाएगा, एक एक नंबर तीनों ले लो, तीन नंबर मिल गया। फिर सेरा वैक्सीन टॉक्साइड, तीनों टर्म को डिफाइन कर दो, एक एक नंबर यहां से मिल जाएगा। कितना बेहतरीन क्वेश्चन आ रहा है। फिर शॉर्ट नोट लिखिए रबड़ पैकेजिंग मटेरियल का। अब कहोगे सर इन सभी क्वेश्चन के आंसर भी तो बता दीजिए, बताएंगे डियर, बताएंगे। उसका सारा आंसर आप कहाँ से नोट्स प्राप्त प्राप्त कर सकते हो, कहाँ से ला सकते हो, उसको भी दिखाएंगे। चलिए अब इसकी बात हो गई। अब अगर हम क्या करते हैं सेक्शन सी में, सेक्शन सी में क्या बोलना है कि सारा क्वेश्चन करना है, बीस क्वेश्चन दिया है, एक क्वेश्चन एक नंबर का है तो बीस नंबर का हो जाएगा। अब इसमें देखो वन लाइनर भी हो सकता है, वन लाइन में डिफिनीशन वाला भी हो सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स भी हो सकती है और एमसीक्यू भी हो सकती है। चलो कैसे, जैसे कैलामाइन लोशन किस लिए यूज किया जाता है वो बता दीजिए, कंटेनर क्या होता है उसको डिफाइन करना है, कॉमनली आपका जो व्हीकल है वाटर, वाई वाटर, हमारा वाटर क्यों एज ए व्हीकल यूज किया जाता है उसको बताना है। फिर एक्सटेंडेड रिलीज टैबलेट का डिफिनीशन दे देना है, एलिक्सर क्या होता है हाइड्रोक्लोरिक सोल्यूशन उसको बारे में बताओ। फिर आईपी का आठवां एडिशन, आठवां एडिशन ना उन्नीस सौ पचपन छाछठ पचासी सात दस चौदह छियानवे सात दस चौदह जोड़ के आपका सारा एडिशन में आठवां एडिशन लिख लो।
क्वालिटी कंट्रोल का डिफिनीशन लिखना है, ड्राइंग होती क्या है उसको डिफाइन कर लो, एक्सट्रैक्शन को डिफाइन कर लो, साइज रिडक्शन को डिफाइन कर लो, दो दो लाइन का क्वेश्चन करोगे एक एक नंबर मिलता जाएगा। कौन, who organise the Indian pharmaceutical congress every year, यानी अलग अलग जो एसोसिएशन है उनका कब एवरी ईयर कब पास हुआ था, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे लिखनी है। ये तो आपका वन लाइनर या फिल इन द ब्लैंक में आ जाएगा। फिर आपका एमसीक्यू बेस भी आता है, है ना। एमसीक्यू बेस जैसे हमारा क्या है, who known as the father of pharmacy, father of pharmacy professor Mahadev Lal Shroff, simple ऐसे ही तो करोगे। फार्मेसी वर्ड किस ग्रीक वर्ड से डिराइव्ड है, तो भैया ऑप्शन है फार्मा कौन से डिराइव्ड है। फिर मोस्ट सिंपल और मोस्ट फ्रीक्वेंट यूज क्या है साइज सेपरेशन का, साइज सेपरेशन का मोस्ट सिंपल और मोस्ट फ्रीक्वेंट आपने अपने उसमें देखा होगा लैब में, मशीन रूम में सीव सेकर, यही तो आइडिया। बाल मिल किसके प्रिंसिपल पे वर्क करेगा, इंपैक्ट और एट्रिशन के प्रिंसिपल पे वर्क करेगा। सिंपल सूरज किसका, सिंपल सुक्रोज, सिंपल सिरप किसका सैचुरेटेड सोल्यूशन है, सुक्रोज का है। फिर फर्स्ट एडिशन आईपी का कितना, फर्स्ट एडिशन पचपन, सेकेंड छाछठ, तीसरा पचासी, छियानवे, दो हजार सात, दो हजार दस, दो हजार चौदह, अठारह, बाईस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल नौ एडिशन है। आठवां पूछा था तो अठारह बता देते, है ना। या फिर तीसरा पूछेगा तो पचासी, चौथा छियानवे, पांचवा सात, छठवां दस, सातवां चौदह, आठवां अठारह, ऐसे करके कब बता सकते हो। फिर उसके बाद अगर पूछा जाएगा क्या कि भैया who is the father of medicine, father of medicine Ebers, Hippocrates, Ignatius Ponus, सभी को पता है हिपोक्रेट्स। एफिशिएंसी क्या है बाल मिल की, लो स्पीड पे चलेगी, हाई स्पीड पे, वेरी हाई स्पीड पे, या फिर टू थर्ड, तो टू थर्ड स्पीड पे अच्छी एफिशिएंसी देगी। यूएसपी का मतलब क्या होता है, यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया होगा, है ना, फार्माकोलॉजी या फार्मेसी नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे, सिंपल क्वेश्चन आएंगे, मतलब 20 क्वेश्चन जो आपके एक एक नंबर वाले हैं उसमें आपका फिल इन द ब्लैंक 10 हो सकता है या डिफिनीशन वाला हो सकता है, और 10 तो आपका क्या होगा, एमसीक्यू बेस्ड होंगे, इसको ध्यान में देकर के चलना है। फिर आपका जो सेक्शन बी में 11 क्वेश्चन दिया रहेगा, 10 करना है, एक क्वेश्चन 3 नंबर, 30 नंबर यहां से, 20 उधर, 30 20 50 और 30 नंबर यहां से आ जाएगा, जो आपका लॉन्ग आंसर है, यानी 7 में से 6 करना है, एक 5 मिलेगा। तो ऐसे देखो, अब देखो पूरा syllabus तो यही है ना, syllabus यही है, यहीं से तो क्वेश्चन आएगा और कहां से आएगा। अब चलो इस पूरे कंप्लीट syllabus का, अब इस कंप्लीट syllabus का आपको क्या चाहिए, परफेक्ट नोट चाहिए, समराइज नोट चाहिए, कम समय में तैयारी करने वाली नोट चाहिए। तो भैया एक्यूरेट समराइज नोट आप GDC CLASSES APP, मतलब ये जो नोट्स का लिंक है, इस GDC CLASSES का लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां पे जाइएगा, वहां पे डी फार्मेसी फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का कंप्लीट STUDY MATERIAL मिल जाएगा, बढ़िया इजी टू अंडरस्टैंड मटेरियल मिल जाएगा, जिससे आप कम समय में फाइनल एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। क्या खासियत है, कंप्लीट पूरा syllabus है, मतलब फर्स्ट ईयर के जितने भी सब्जेक्ट है हर एक पूरा syllabus का यहाँ पे नोट्स मिलेगा। सब्जेक्ट वाइज अरेंजमेंट है, मतलब pharmaceutics, chemistry, cognosy, social, HAP सबका एकदम subject wise, chapter wise, topic wise arrangement यहाँ पे है। न्यू syllabus का है, जी हाँ, ई आर ट्वेंटी syllabus का है, जो आपका न्यू पीसीआई का syllabus है डी फार्मा का, वही syllabus से आएगा और उसी से एग्जाम भी आने वाला है। परफेक्ट समराइज नोट्स है, स्टैंडर्ड बुक से निकाली गई नोट्स है, तो अगर आप कम समय में बुक्स भी नहीं पढ़ पा रहे हो तो फटाफट इसको पढ़ के आप तैयारी करके अपना एग्जाम दे सकते हो। As well as easy to understand, बहुत अच्छी बात है कि आसानी से आपको समझ में आने वाली नोट्स है। इस नोट्स को लेना है तो भैया सिंपली डिस्क्रिप्शन में विजिट कर लेना, वहां पे लिंक डाल दिया। अब देखो बहुत से बच्चों का ये क्वेरी है, सर नोट्स के साथ साथ हमें कोई वीडियो लेक्चर मिल जाए जिससे हम तैयारी कर सकते हैं, तो वीडियो लेक्चर की भी problem we as a platform ने सॉल्व किया है। डी फार्मेसी फर्स्ट ईयर का और सेकेंड ईयर का अलग अलग यहाँ पे आपको बैच मिल जाएगा। इस बैच में आपका सिंपली GDC CLASSES APP हमारा है, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां पे जाइएगा, इस बैच में जुड़िए, सारा पूरा कंप्लीट जो syllabus है ना उसका वीडियो लेक्चर मिल जाएगा, MCQ practice, Sample Model Paper, e notes, सब कुछ इस कंप्लीट कोर्स में है। इस कोर्स को आप ज्वाइन कीजिए, विजिट कीजिए और सारा लेक्चर वगैरह करके अपना जो भी <clears throat> फाइनल एग्जाम है ना, उस फाइनल एग्जाम में <coughs> अच्छे से अच्छे मार्क्स आप यहाँ पे ला सकते हो। साथ ही साथ इसी चैनल पे जिस पे आप वीडियो देख रहे हो ना, उस चैनल पे भी बहुत से फ्री लेक्चर आपके फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर से लेकर के, चाहे एग्जिट एग्जाम की बात हो, चाहे अलग-अलग आपके एग्जाम की बात हो, या फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के सारे सब्जेक्ट की बात हो। और यहाँ Sample Model Paper का मैं लिंक भी डाल दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या लास्ट में लगा दूंगा, वहां से देख लेना या प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, है ना। और एग्जिट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो एग्जिट एग्जाम के लिए भी बुक है, कंप्लीट एग्जिट एग्जाम के syllabus की बुक है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एज वेल एज जो एग्जिट एग्जाम की प्लेलिस्ट बनी है और जो Sample Model Paper की प्लेलिस्ट बनी है, वो प्लेलिस्ट का लिंक मैं लास्ट में यहाँ पे लगा दूंगा, उसको विजिट कीजिएगा। उम्मीद होगी ये फर्स्ट ईयर का जो pharmaceutics का Sample Model Paper हमने बताया वो चीज़ आपको समझ में आई होगी। इसी तरीके से ढेर सारे सब्जेक्ट के मॉडल पेपर आते रहेंगे, तो प्लेलिस्ट को विजिट कीजिएगा। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो सारा आपको सब्जेक्ट का मॉडल पेपर, नोट्स वगैरह को देखना है, वीडियो लेक्चर देखना है तो डिस्क्रिप्शन को जाते जाते विजिट कर लेना, डिस्क्रिप्शन में पूरा आपका लिंक मैं डाल दूंगा। सो, उम्मीद होगी ये मॉडल पेपर आपको समझ में आया होगा। इसी तरीके से वीडियोस आते रहेंगे, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए, औरों तक भी जरूर भेजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मॉडल पेपर के साथ, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much, all the very best.